नमस्कार, मैं हूं Manan Goswami, आप देख रहे हैं apnalive.news। दोस्तों, बिहार के 10 नए नए चेहरे मंत्रिमंडल में हो सकते हैं शामिल। आज की ताज़ा खबरों से आपको हम अवगत कराना चाहेंगे कि भाजपा पूर्ण बहुमत के साथ चुनाव जीतकर सरकार गठन के लिए चल चुकी है। अतीत में मात्र 2 लोकसभा सदस्य वाली भाजपा आज दोबारा सरकार बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 मई को अपने सहयोगी मंत्रियों के साथ संध्या 7 बजे राष्ट्रपति भवन में शपथ ग्रहण करेंगे। इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है। इस शपथ ग्रहण के सबसे रोमांटिक विषय होगा मोदी मंत्रिमंडल, जिस पर टिकी है पूरे देश की निगाहें। दोस्तों, मोदी मंत्रिमंडल में बिहार के कितने और कौन-कौन सांसद भाग लेंगे, प्राप्त जानकारी के अनुसार बिहार के 10 चेहरे की मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होने की संभावना है। महत्वपूर्ण मंत्रालय गृह मंत्रालय, रक्षा, वित्त मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, रेल से में से भी बिहार को मंत्रालय मिलने की संभावना देखी जा रही है। पूरे एनडीए परिवार की बात करें तो अमित शाह के गृह मंत्री बनने की भी चर्चा भी सत्ता के गलियारों में जोर शोर से चल रही है। वहीं देखना है कि राजनाथ सिंह को इस बार कौन सी महत्वपूर्ण मंत्रालय हाथ लगता है जिससे वे निष्ठापूर्वक निभा सकेंगे। महिला मंत्रियों की बात करें तो स्मृति ईरानी जो अमेठी से राहुल गांधी को हराकर चुनाव जीती हैं, उनका मंत्री बनना लगभग तय माना जा रहा है। बिहार से जीती 3 महिला सांसद रमा देवी, Kavita Singh और वीणा सिंह, जिसमें रमा देवी एकमात्र महिला सांसद हैं जो भाजपा के टिकट से चर्चित लोकसभा क्षेत्र शिवहर से लगातार तीसरी बार विजयी हुई हैं। उन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिलने की उम्मीद लगाई जा रही है। दोस्तों, पिछले मंत्रिमंडल में भी बिहार से रविशंकर प्रसाद, गिरिराज सिंह, आर के सिंह और राम कृपाल यादव के अलावा अन्य सांसदों को जगह मिली थी। इन्हें नए मंत्रिमंडल में भी जगह मिलने की संभावना बन रही है। दोस्तों, नए मंत्रिमंडल पर पूरे देशवासियों की नज़र टिकी हुई है कि किनके हिस्से में कौन सी जिम्मेदारी मिलती है। वैसे उसके इंतज़ार की घड़ी भी समाप्त ही होने वाली है। जैसे ही नई खबर प्राप्त होगी तुरंत उसे लेकर हम पहुंचेंगे आपके पास। आप बने रहें apnalive.news के साथ। इसके लिए चलते चलते आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और आपसे सहयोग मांगना मांगना चाहूँगा, जिससे पत्रकारिता को सच को सच और झूठ को झूठ बोलने की मजबूती शक्ति मिले। दोस्तों, इसके लिए मैं चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को अगर अब तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, अपने मित्रों के बीच अधिक से अधिक शेयर करें। साथ ही आप अपना कोई भी सलाह, बहुमूल्य सुझाव चाहें तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर दें। इन्हीं आशा और विश्वास के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। आप बने रहें apnalive.news के साथ। मिलते हैं अगली खबर के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।